Daal Chawal की लातादाद रिकमेंडेशंस के बाद आज हम पहुंच गए हैं Nazimabad 2 नंबर के मशहूर Naeem Bhai के Daal Chawal ट्राई करने। वैसे तो इनके कार्ड पर घर के बने हुए डेली 7 से 8 खाने होते हैं, मगर इनके Daal Chawal के चर्चे पूरे Karachi में होते हैं। अच्छा, मुंह साफ कर रहे हो, Daal Chawal खा चुके हो अभी आप? हैं
बिल्कुल बेहतरीन Daal Chawal के गर्मी के लिए यही खाना चाहिए इंसान को।
आज चिकन का आलू गोश्त बनाया था, ये आलू शिमला है, माश की दाल है, आलू कीमा बनाया था, ठीक है।
कम लोग। अच्छा, ये आलू कीमा है,
Daal Chawal और कड़ी चावल डेली होते हैं रेगुलर, और बाकी आइटम चेंज हो जाते हैं।
डेली चेंज हो गया है।
या मटर कीमा होता है मेरे पास, लोबिया कीमा होता है, मिसाल के तौर पर चिकन कढ़ाई होती है, कभी चने की दाल, अंडा छोला, आलू छोला।
सस्ता खाना है, 100 रुपये की प्लेट है, 20 रुपये का कटलेस है, 120 रुपये में ज़बरदस्त पेट भर जाता है। दाल का सिर्फ दाल का जायका बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छी है दाल, बहुत अच्छी है भाई। अस्सलाम वालेकुम जी। तो भाई एक दफ़ा फिर से मैं मौजूद हूँ Nazimabad 2 नंबर, और इससे पहले मैंने आपको यहाँ का चना पुलाव खिलाया था। भाई चना पुलाव मतलब दिखाया था, खिलाया नहीं था, दिखाया था, फिर आप लोग खुद आकर आप लोग खाकर गए होंगे। आज मैं बिल्कुल उसके अपोजिट ही, हमारे पीछे जो है आपको नज़र आ रहा है ये माशाल्लाह इस वक्त जो है ना थोड़ा सा खाने का टाइम ख़त्म हो गया है, वरना यहाँ पर खड़े होने की आपको जगह नहीं मिलती। तो आज हमें मौका मिला कि यहाँ पर आकर इनके Daal Chawal ट्राई करें, क्योंकि इनके Daal Chawal बड़े मशहूर हैं। वैसे तो इनके पास 6-8 किस्म के अलग खाने भी होते हैं, लेकिन Daal Chawal इनके काफ़ी फेमस भी हैं और लोगों की रिकमेंडेशन भी थी। तो लोगों की रिकमेंडेशन फॉलो करते हुए Nazimabad 2 नंबर के Daal Chawal खाने आ गए। वैसे एक और जगह भी है, कॉमेंट सेक्शन में बताइएगा कि वो एग्जैक्टली कहाँ पर है Nazimabad के Daal Chawal. यहाँ पर खाते हैं Daal Chawal और फिर आपको बताते हैं कि क्या सीन है। अस्सलाम वालेकुम चाचा, क्या हाल चाल है? ठीक है चाचा, मुंह साफ कर रहे हो, Daal Chawal खा चुके हो अभी आप?
वालेकुम अस्सलाम।
हैं
बिल्कुल बेहतरीन Daal Chawal के गर्मी के लिए यही खाना चाहिए इंसान को।
गर्मी में खाना सही होता है फिर तो।
हाँ, ये हल्का खाना।
ये बताएं आपकी रिहाइश यहीं पे है कहीं और से आए हैं?
जी, हम रहते हैं न्यू Karachi में।
न्यू Karachi से आए हैं ये खाने के लिए?
नहीं, सवारी लेके आए थे, हम रिक्शा चलाते हैं।
अच्छा, सवारी लेके आए थे तो आपने बोला कि भाई आगे ज़रा Daal Chawal भी खा लें।
चलो हाँ, यहाँ पे Daal Chawal नज़र है।
तो आप माशाल्लाह Karachi में सब जगह घूमते रहते होंगे, यहाँ के Daal Chawal की क्या ख़ास बात है बताएं?
तो यहाँ के Daal Chawal इससे अलावा और भी मुख्तलिफ जगह पे है, लेकिन हर जगह के बेहतर अलग अलग है।
आज चिकन का आलू गोश्त बनाया था ये, ठीक है।
अच्छा, चिकन का आलू का सालन है और
और ये आलू शिमला है सब्जी में, जी हाँ, बहुत कम लोग बनाते हैं ये।
आलू शिमला, अरे ज़बरदस्त भाई। हाँ ये वाकई कम लोग।
माश की दाल है, ये भी आइटम चल रहा है माशाल्लाह।
माश की दाल आ गई भाई। अच्छा जी, और ये क्या है जी?
और ये आलू कीमा बनाया था, ठीक है जी,
अच्छा, ये आलू कीमा है। अच्छा, ये मेन्यू आपका डेली चेंज होता है या?
डेली चेंज होता है।
अच्छा चेंज होता है, और चीज़ें भी आती हैं, ज़बरदस्त। और क्या है इसमें? क्या कड़ी पकौड़ा, अरे वाह, मतलब तकरीबन 8-10 खाने हैं माशाल्लाह आपके पास।
ये कड़ी पकौड़ा है जी जी। और इसके अलावा Daal Chawal होते हैं,
ये दाल ज़रा दिखाएं, ज़रा दाल उठा के दिखाएं कौन से स्टाइल की होती है दाल माशाल्लाह। ये देखें भाई
ज़बरदस्त। ये मूंग मसूर की दाल है,
मूंग मसूर मिक्स होती है।
मसाला।
ये आलू के कटलस होते हैं, मूंग मसूर और चना, हाँ बिल्कुल बिल्कुल घर के बने हुए हैं जी हाँ,
सरसों भी डला हुआ है इसमें, मूंग मसूर चना। और ये सारे घर के बने हुए या घर के बने हुए खाने हैं ये? ज़बरदस्त। Nazimabad में घर के बने हुए खाने खाने तो आपके पास आ जाए तो सबसे ज़्यादा चलता है क्या आपका Daal Chawal?
बिल्कुल बेशक माशाल्लाह। सभी आपके सामने अभी टाइम देख ला, माशाल्लाह तकरीबन ख़त्म हुआ है।
ख़त्म हो गया, 2:30 बजे से पहले पहले ख़त्म हो गया।
जी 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 जी।
तो मुझे एक बात बताएं कि रोज़ाना मेन्यू चेंज होता है या एक ही जैसा रहता है?
नहीं, Daal Chawal और कड़ी चावल डेली होते हैं रेगुलर, और बाकी आइटम चेंज हो जाते हैं।
डेली चेंज हो गया है।
या मटर कीमा होता है मेरे पास, लोबिया कीमा होता है, मिसाल के तौर पर चिकन कढ़ाई होती है, कभी चने की दाल, अंडा छोला, आलू छोला, मतलब इसी तरह होते हैं।
माशाल्लाह चेंज होता रहता है। और घर के बने हुए बाहर आपको खाने मिल जाते हैं, सस्ते मजबूत टिकाऊ।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
क्या रेट है वैसे आपके?
Daal Chawal हम देते हैं 100 का, है ना।
सही है, सस्ता है ये।
बाकी जो है कीमा और जो है चिकन का सालन देते हैं 150 का, बाकी सब्ज़ी वगैरह।
150 में कीमा और आ जाता है सालन।
जी जी जी।
अच्छा,
और बाकी 100 रुपये में दाल सब्ज़ी वगैरह कड़ी है, सब 100 रुपये में।
सब 100 रुपये में मिल जाएगा। और रोटी 10-20 रुपये की चपाती के लिए चपाती भी दिखा रहे हैं।
15 रुपये की चपाती, चपाती दिखाइएगा।
और ये घर की बनी होती है, ये बाहर से बनवाते हैं ये भी?
ये मेरा अपना तवा लगा हुआ है बाहर।
अच्छा, आपका तवा खुद का लगा हुआ ही है।
जी जी।
ज़बरदस्त ज़बरदस्त।
15 रुपये की चपाती है।
और ये Location क्या है इसकी?
Nazimabad 2 नंबर स्टॉप, नज़ मुमताज़ निहारी।
10 मुमताज़ निहारी। 12 बजे आ जाते हैं और
12 बजे आ जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। 12 बजे आ जाते हैं, 3 3:30 4 बजे घर चले जाते हैं वापस।
माशाल्लाह चले जाते हैं। ज़बरदस्त। नाम क्या आपका?
शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा नाम मोहम्मद नईम।
चलो यार लड़के बना दो यार सबको, और तुम दे रहे हो बना के एक प्लेट हमारी भी ज़रा बना दो। तो ये क्या थाल में बना रहे हो क्या?
ये चावल आ गए।
अच्छा चावल डाल रहे हो उसमें। ये देखिए भाई ये आ गए चावल, बेहतरीन। ये कितने वाली प्लेट है ये?
ये 100 वाली है।
ये 100 वाली प्लेट है भाई। ये चावल आ गए और ये आ गई, ये हमारी दाल आ गई भाई।
ये दाल आ गई।
क्या बात है भाई, क्या बात है। और साथ में ये क्या है भाई?
ये चाट मसाला है।
चाट मसाला भी है साथ में, क्या बात है।
जी जी।
थोड़ा ऊपर लाओ, इधर इधर से दिख नहीं रहा, थोड़ा ऊपर लाओ, प्लेट इधर लाओ। हाँ ये क्या है?
ये चटनी आ गई।
ये चटनी आ गई, अच्छा स्पेशल चटनी है अपनी,
स्पेशल चटनी बनी हुई होती है हमारी।
जी जी।
बेहतरीन। और अब क्या रह गया भाई साथ में?
ये अचार आ गया।
ये अचार भी है साथ में, 100 रुपये की प्लेट में अचार भी साथ आ रहे हैं।
ये अचार आ गया।
और ये साथ में अब 120 कटलस डल गया तो 20 रुपये का कटलस है, ठीक है।
और ये कबाब आ गया, 120 रुपये होगा ये, 120। जी जी जी।
तो जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें भाई ये आ गए हैं जी हमारे Daal Chawal, Nazimabad के Daal Chawal की बहुत ज़्यादा रिकमेंडेशन आ रही थी, तो फाइनली हम पहुंच चुके हैं। और साथ में भाई ये देखें भाई आलू का कटलस भी है भाई साथ में, ये 20 रुपये का मिलता है आपको अलग से। ये प्लेट है 100 रुपये वाली, जिसमें अचार भी डला हुआ है, चटनी भी डली हुई है, चाट मसाला भी डला हुआ है, और Daal Chawal फिर होममेड Daal Chawal. तो पहले तो ज़रा भाई ज़रा इनकी दाल ज़रा थोड़ा सा अलग कर लेते हैं ताकि ज़रा दाल का जायका चेक हो। ये देखें भाई दाल ले ली, थोड़े से चावल भी आ गए हैं बीच में, ये ट्राई करते हैं। दाल का सिर्फ दाल का जायका बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छी है दाल, बहुत अच्छी है भाई। रिकमेंडेशन लोगों की जो है बहुत ज़्यादा, और शाम दोपहर के टाइम जो रश होता है वो शायद इसी वजह से ही होता है कि जायका अच्छा है भाई। भाई वो बात कई लोग कह रहे होते हैं ना कि यार रश होता है तो भाई जायका नहीं होता, रश में भी जायका होता है भाई। अब ज़रा ये थोड़ा मिक्सिंग कर ली भाई मैंने, ये आ गया भाई। यार थोड़ा सा ना शायद चावल के साथ जो है ना वो फ्लेवर नहीं बन रहा, लेकिन ये है कि जो सिर्फ दाल थी ना वो बहुत मज़े की लग रही थी। चावल के साथ जैसे ना वो कहते हैं ना यार वो किक नहीं आई वो वाली, सलमान खान की जिसने मूवी देखी है किक, मतलब वो एकदम एक वो वाला मज़ा नहीं आया। तो एक दफ़ा ज़रा और खा लेते हैं।
अच्छा मिक्स करके जो है ना जैसे एवरेज लग रहे हैं। दाल का जो फ्लेवर है ना, दाल का फ्लेवर बहुत अच्छा है। I don't know चावल के साथ पता नहीं इतना ज़्यादा जो है ना मज़ा नहीं कर रहा। तो अब ज़रा भाई ये कटलेस ले लेते हैं, दाल ले लेते हैं और चावल। कटलेस मज़े का इनका, मिक्स फ्लेवर बना के खाना अच्छा लग रहा है। तो भाई Nazimabad 2 नंबर, जहाँ पर मुमताज़ निहारी रशीद कोरमा वाली गली एंड होती है, वहीं पर जो है ये यहीं पर खड़े होते हैं, जहाँ मलिक पुलाव की एक वीडियो बनाई थी, बिल्कुल उसके सामने होते हैं। और ज़बरदस्त किस्म के Daal Chawal भाई इनके होते हैं, दाल बहुत मज़े की भाई माशाल्लाह। तो लाजमी आप आएँ, आकर ट्राई करें। सस्ता खाना है, 100 रुपये की प्लेट है, 20 रुपये का कटलेस है, 120 रुपये में ज़बरदस्त पेट भर जाता है। तो आएँ, आकर लाजमी ट्राई करें। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह किसी और वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।